ayodhya एक ऐसा नाम जो काफ़ी कुछ चर्चा में रहा, कुछ इस वजह से क्योंकि वहाँ पर विवाद रहा, कुछ इस वजह से क्योंकि वो एक ऐसा शहर रहा जो बहुत उपेक्षित था, और कुछ इसलिए अब क्योंकि एक ऐसा शहर जिस पर सबका फोकस है और अब राजनीति के केंद्र में उठती हुई चमकती हुई अयोध्या आप सबके लिए एक कौतूहल का विषय बन चुकी है। दीपोत्सव आप सबको पता है, योगी सरकार आने के बाद में वहाँ पर दीपोत्सव का एक ऐसा बड़ा काम शुरू हुआ है कि भैया दिवाली से ठीक एक दिन पहले पूरी जगमगाती अयोध्या को देखने के लिए पूरी दुनिया से लोग आते हैं। और इस शहर से मेरा एक पुराना रिश्ता रहा है। आपको अपने इस वीडियो में मैं नहीं दिखाने जा रहा हूँ कि कैसे बाबरी मस्जिद तोड़ी गई थी, मैं आपको नहीं दिखाने जा रहा हूँ कब इसका ताला खुला था, मैं आपको नहीं बताने जा रहा हूँ किसने यहाँ पर आकर मस्जिद को तोड़ा था, पर मैं ये बताने जा रहा हूँ कि अयोध्या में अब क्या कुछ बदल गया है और इस शहर से अमित द्विवेदी का कितना पुराना नाता रहा है और किस तरीके से किस जगह से मैंने गुजरते हुए इस शहर को बड़े करीब से देखा है। तो मुझे याद है सब कुछ, और जो कुछ मुझे याद है वो आपको जानना ज़्यादा ज़रूरी है। साथ में ये भी बताऊंगा कि अयोध्या में अब जो बदला है वहाँ पर आपको क्या कुछ चीज़ें मिलने वाली हैं जब आप घूमने जाएंगे, आपको कहाँ कहाँ घूमने जाना चाहिए, रुकना कहाँ चाहिए, किससे संपर्क करना चाहिए, ये सारी जानकारी अपने इस वीडियो में दे रहा हूं। तो अगर आपकी भी दिलचस्पी अयोध्या में है तो एक धर्म के नाते या फिर एक घुमक्कड़ होने के नाते या फिर आप एक और कुछ जानना चाहते हैं, एक्सप्लोर करना चाहते हैं, तो इस शहर क्यों जाना चाहिए आपको इस वीडियो के बाद तुरंत पता चल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। अयोध्या में अब मैं कहाँ रहता हूँ? मणि पर्वत। मणि पर्वत एक ऐसी जगह जिसके लिए बताने के लिए थोड़ी सी कथा सुनानी पड़ेगी। तब जब राजा दशरथ वापस लौटे थे जनकपुर से, तो उनके पास राजा जनक जी ने बहुत सारा सामान दे दिया था, यानी कि जो आभूषण थे, मणि रत्न थे, सब कुछ, क्योंकि राजा दशरथ जो है <laughs> दहेज के विरोधी थे ऐसा कहा जाता है, और उन्होंने सारे गहने वगैरह अयोध्या के ठीक बाहर रखवा दिए थे और वहाँ पर वो गहने इतने ज़्यादा थे कि एक पहाड़ बन गया, तो उसे मणि पर्वत का नाम दिया गया। अमित द्विवेदी अब वहाँ पर निवास करते हैं, लेकिन मैं अब वहाँ से आगे आ गया हूँ दिल्ली, और बहुत समय से यहीं पर रह रहा हूँ, लेकिन मेरा वहाँ पर घर अभी भी है। पर क्यों बता रहा हूँ ये सब, क्योंकि वो एक संघर्ष की कहानी है जो मैंने शुरू कर करके आपको बताऊंगा पूरा कि किस तरीके से मैंने अयोध्या को जिया है। तो हम अयोध्या से भी थोड़ी दूर रहते थे, एक गांव था रानी गांव, और बस्ती ज़िले में स्थित इस गांव तक पहुंचने के लिए कच्ची सड़कें जाती थी। और हमारे लिए शहर क्या होते थे, मैं वहाँ पर आठवीं क्लास तक रहा हूँ, तो आठवीं क्लास तक पढ़ाई की, तो आप समझ सकते हैं कि जीवन का मतलब बाल्यावस्था और सब कुछ बहुत ज़्यादा वक्त हमने वहीं पर गुजारा। इसके बाद में हम लोग अयोध्या आ गए। अयोध्या आए तो फिर अयोध्या आने के दौरान यहाँ पर हम लोग किराए पर रहते थे।
सत्तर रुपये, पचहत्तर रुपये, पचास रुपये किराया यहाँ पर होता था। सबसे पहले कहाँ रहते थे? मेरठ मंदिर। मेरठ मंदिर आप सबको पता हो, मातगढ़ चौराहा, जो अयोध्या से भली भांति परिचित हैं, वो अच्छे से कोरिलेट कर पाएंगे और वहाँ से ज़्यादा दूर नहीं होती थी जन्मभूमि, तो काफ़ी समय वहाँ पर रहे। इसके बाद में हमने मूव किया, कमियार मंदिर गए। कमियार मंदिर वो जगह है जो आप देख पाएंगे, अगर आप उस ऊपर बैठ जाएं तो पूरा का पूरा घाट नज़र आता है, राम की पड़ी नज़र आती है और राम की पैड़ी में हमने तैराकी की है। वो राम की पैड़ी बहुत ही खूबसूरत हुआ करती थी, बहुत गहरी थी और वहाँ पर हम लोगों ने तैराकी सीखी, इधर से उधर जाते थे। कई सारे वहाँ पर जिला स्तर के तैराकी कंपटीशन भी होते थे, तो वो राम की पैड़ी हमने देखी है। छोटी छोटी गलियाँ थी, उस समय भी उसमें गाड़ियाँ जाना मुश्किल था, अब भी वहाँ पर गाड़ियाँ जानी मुश्किल है। अगर आप अयोध्या को करीब से देखना चाहते हैं तो मुझे लगता है आपको कई सारे मोहल्ले वहाँ देखने चाहिए, जैसे कि स्वर्गद्वार हो गया या फिर कई और ऐसी जगह हैं जहाँ पर आप बीच बीच से जाएंगे तो समझ में आएगा कितने सारे मंदिर आपको गलियों में मिलने वाले हैं जहां पर आपकी गाड़ियां नहीं जाएंगी, तो थोड़ा आपको पैदल चलना पड़ेगा। लेकिन जिस अयोध्या को मैंने देखा है, पूरा अयोध्या, मतलब अगर बात करूँ तो मैंने एक बार रनिंग किया था, तो रनिंग करने में 12 किलोमीटर की रनिंग में एक जगह से शुरू किया, पूरी अयोध्या मैंने पार कर ली थी। तो अयोध्या इतनी ही थी, लेकिन अब अयोध्या 130 किलोमीटर के आसपास के दायरे में बस गई है, क्योंकि फैज़ाबाद जिला नहीं रहा है, अब अयोध्या जिला हो चुका है। तो अपने विस्तार में अयोध्या ने बहुत कुछ चीज़ें समेट ली हैं जो कि अलग रूप में अब सामने आ रही है। और विस्तार के लिए क्या हुआ है, बहुत सारे सड़कों को तोड़ दिया गया। आपने एक वीडियो मैंने दिखाया था किस तरीके से एक शहर को एक त्रासदी से गुजरना पड़ा, क्योंकि यहाँ पर बहुत से सारे दुकानदार ऐसे थे जो अभी भी दस रुपये बारह रुपये किराया चुकाया करते थे। उनसे वो मंदिर के महंत लोग भी परेशान थे जिनकी वो जगह थी, क्योंकि वो खाली नहीं करवा सकते थे, क्योंकि वो कोर्ट चले जाते थे। अब सरकार ने जब अपने अयोध्या को एक्सपेंड करना शुरू किया, अयोध्या को नया स्वरूप देना शुरू किया, तो उनकी दुकानें टूट गई। दुकानें टूटने में सबसे ज़्यादा फ़ायदा हुआ है उन महंतों का, उन मंदिरों का जो इन किराएदारों को नहीं हटा पा रहे थे। और उनकी ना चेहरे आप देख सकते हैं, बताएंगे अगर आप उनसे बात करेंगे, मिलेंगे तो आपको समझ में आएगा जैसे उनको पूरी की पूरी जागीर मिल गई हो। लेकिन नुकसान किसका हुआ? जो सालों से, जिनकी कई पीढ़ियां गुजर गई दुकान चलाते चलाते, उनको, क्योंकि जो शुरू में उनके पूर्वज कर रहे थे उसको जी रहे थे, तो वहाँ पर उनको नुकसान हुआ। जिनकी दुकान पूरी ख़त्म हो गई तो वो कहीं के नहीं रह गए, वो अलग जगह तलाश रहे हैं। हालांकि पुनर्वास की व्यवस्था है, बट उतना ज़्यादा नहीं है कि उनका उतना फ़ायदा हो जाए, क्योंकि जहाँ पर दुकान थी।
देखेंगे तो ये जो मेन रोड आप देख सकते हैं, जो अभी हाल ही फिलहाल में मैंने शूट की, क्योंकि पहले दिखाया था किस तरीके से तोड़ा गया है पूरा अयोध्या को। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो एक मंदिर के आकार का डिज़ाइन हर जगह मंदिर पर आपको मिलने वाला है। और अभी जो जो सौंदर्यीकरण हो रहा है ये ज़्यादातर हो रहा है बाहर बाहर पे, जहाँ से गाड़ियाँ आएँ और चली जाएँ। तो अगर आपको उन्नीस सौ पंचानबे में लेके चलूँ तो वहाँ पर ये सड़क मेन रोड हुआ करती थी और मेन रोड से मतलब बाईपास भी नहीं था, यहीं से सारी बसें और ट्रकें जाया करती थी और ये रोड और पतली थी। तो आप समझ सकते हैं कि इस अयोध्या की बात कर रहा हूँ। अब इतना ट्रैफिक होता है कि जैसे दीपोत्सव होता है तो अयोध्या के लोग बहुत कम जा पाते हैं वहाँ पर दीपोत्सव देखने, क्योंकि पासेस की व्यवस्था होती है, अलग-अलग तरीके से एंट्री दी जाती है। बाहर के लोग इतने पहुंच जाते हैं, इतने गणमान्य पहुंचते हैं कि अयोध्या के लोग बहुत सारे कम लोग होते हैं जो वहां तक पहुंच पाते हैं। पहुंचते कब हैं? जब सारे प्रोग्राम खत्म हो जाते हैं, 9-10 बजे के आसपास अयोध्या की मेन जनता वहां पर दर्शन करने पहुंचती है। जो बचे खुचे दीपक जल रहे होते हैं उन्हें देख के वापस आ जाती है। लेकिन अयोध्या विकास कर रहा है। अब राम की पैड़ी में आप पार कर सकते हैं पैदल, इतना पानी है, लेकिन पहले नहाया जा सकता था और बहुत लोग नहाते थे यहाँ पर। राम की पैड़ी एक नया स्वरूप ले रही है और इसे एक अलग अंदाज दिया जा रहा है, लेकिन पानी का बहाव आपको मतलब आप पार कर सकते हैं अंदर चलते हुए, तो खूबसूरती पर ज़्यादा ध्यान दिया गया है। जो और मंदिर है जो अब जीर्ण क्षीर्ण अवस्था में थे, उनके पुनर्वास की व्यवस्था की जा रही है। लेकिन अभी भी अगर गलियों में जाएंगे आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि अभी बहुत कुछ काम होना बाकी है और सरकार अभी जहाँ तक पहुँची है वो बाहरी इलाके हैं और जो बसावट शुरू हुई है बाहर अयोध्या में जहाँ पर जगहें थी, रेट तो नेक्स्ट लेवल पहुंच चुका है और वहां पर बसावट बन रही है। ज़्यादातर लोग अपने घरों को होम स्टे में तब्दील कर चुके हैं, क्योंकि सरकार की तरफ से एक पहल की गई थी। मेरा घर भी होम स्टे में आता है, अगर आप वहाँ रहने जाना चाहते हैं, अयोध्या जाना चाहते हैं, तो मैं आपसे बोलूँगा कि अगर आप उचित व्यवस्था चाहते हैं तो यहाँ पर एक नंबर दे रहा हूँ, कॉल करिएगा, आपको जानकारी सटीक मिलेगी, कोई भटकाएगा नहीं, क्योंकि अयोध्या में बहुत सारी चीज़ें अब शुरू हो चुकी हैं जहाँ पर हो सकता है कि आपकी गाड़ी जब हाईवे पर पहुँचे तो कोई रोक ले, आपको सही जगह ना लेके जाए, अपने पैसे कमाने के चक्कर में आपको कहीं इधर उधर लेके चला जाए। तो अगर आप अपने हिसाब से व्यवस्था चाहते हैं, जो भी आपका बजट हो, तो इस नंबर पर फ़ोन करिएगा और जैसी आपकी व्यवस्था चाहिए होगी, अगर घूमना चाहते हैं, आपको सुचारू रूप से ये भाई साहब अच्छे से अयोध्या के बारे में बता देंगे। अयोध्या बहुत बड़ा नहीं है, सिर्फ एक दिन में पहले भी घूमा जा सकता था, अभी भी एक दिन में घूमा जा सकता है। आप सरयू दर्शन कर सकते हैं, इसके बाद पैदल पैदल पूरी अयोध्या घूम सकते हैं, ये मान कर चलिए। तो वहाँ पर गाड़ी आप हमेशा बाहर लगाइए, अयोध्या के अंदर ले जाने की अगर गाड़ी कोशिश करेंगे तो आपको पार्किंग मिलेगी नहीं, और पार्किंग नहीं मिलेगी जहाँ पर आप इधर उधर लगाएंगे तो वहाँ पर गाड़ी में स्क्रैच आने के खतरे हैं, डेंट आने के खतरे हैं और बहुत सारे लोगों की गाड़ियाँ डैमेज होती हैं और आजकल चालान भी बहुत हो रहे हैं। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप अयोध्या घूमने जा रहे हैं तो अयोध्या के बाहर जैसे मणि पर्वत हो गया या हाईवे से सटे हुए जो कुछ होटल हैं वहाँ पर आप रुक सकते हैं और वहाँ से फिर ई रिक्शा या कुछ और जो साधन मिलते हैं उसके जरिए आप अप्रोच करिए सरयू नदी के तरफ। तो अपनी गाड़ी अवॉइड करिए क्योंकि पार्किंग की अभी इतनी सुविधा है नहीं, अभी पार्किंग बनने में वक्त लगेगा। तो जो पुराना बस अड्डा था अब वहाँ से, क्योंकि हमने कई बार बसें पकड़ी हैं वहाँ से, मुझे याद है अपने बाबा के साथ जाते थे हम लोग, वहाँ से बस पकड़ते थे। अब वहाँ से एक बड़ा रास्ता बनाया जा रहा है जो जन्मभूमि की तरफ सीधे जाएगा। जन्मभूमि कितनी बनी है तो आप देख सकते हैं, निर्माण कार्य काफ़ी कुछ तेज़ी से चल रहा है, लेकिन अभी संपूर्ण रूप नहीं ले पाएगा। इसकी प्राण प्रतिष्ठा हो जाएगी, मंदिर शुरू हो जाएगा, तब भी काम चलता रहेगा क्योंकि इस काम को होने में भी वक्त लगना है। लेकिन आप देख सकते हैं निर्माण जो हाल फिलहाल की तस्वीरें हैं उसमें एक फ्लोर मिल जाएगा, वहाँ पर काम शुरू हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। ये 2023 में जो इनका उद्घाटन होना है वहाँ पर रामलला के दर्शन शुरू हो जाएंगे और लोग दर्शन कर पाएंगे, पूरे प्रांगण को देख पाएंगे। बहुत सारे लोगों को अभी भी एक्सेस नहीं है। सुरक्षा व्यवस्था पूरी तरीके से चाक चौबंद है और यहाँ परिंदा भी पर नहीं मार सकता, लेकिन जिस तरीके का कंस्ट्रक्शन चल रहा है वो आप बाहर से देख सकते हैं। तो मंदिर कौन-कौन से जहां आप घूम सकते हैं, तो जिन मंदिरों में हम जाया करते थे, कनक भवन हो गया, शीश महल हम जाते थे, मातगढ़ चौराहे से लगा हुआ था। इसके अलावा हनुमानगढ़ी मेन मंदिर में आ जाता है, आप नागेश्वरनाथ जा सकते हैं। आपको बता दूं लखनऊ से लगभग 130 किलोमीटर दूर है। अगर आप एयरपोर्ट से बात करेंगे, चौधरी चरण सिंह लखनऊ का जो एयरपोर्ट है वहां से 140-45 किलोमीटर के आसपास अयोध्या है और यही नियरेस्ट एयरपोर्ट है। अगर आप स्टेशन की बात करेंगे तो अयोध्या का स्टेशन बहुत अच्छे तरीके से बन रहा है, हालांकि अभी इसे बनने में पूरा और टाइम लगेगा। डबल लाइन हो रह-, हो जा रही है, अच्छी बात यह है क्योंकि पहले सिंगल लाइन था यहाँ पर, तो डबल लाइन का काम तेज़ी से चल रहा है, ये पूरा हो जाएगा। गलियों में नहीं जाएंगे, अगर आप बाहर रुकेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी, आराम से एक्सेस कर सकते हैं। अगर गलियों में आप रुकना चाहेंगे, अगर मेन अयोध्या में रुकना चाहेंगे, जैसे स्वर्गद्वार हो गया, ऐसे बहुत सारे मोहल्ले हैं, मातगढ़ चौराहा हो गया और कई सारी और ऐसी जगह हैं जहाँ पर आप रुक सकते हैं। प्रमोद वन हो गया, तो कई सारे नाम हैं, रायगंज हो गया, तो ये कुछ नाम है वहाँ के जो आपको बता रहा हूँ। लेकिन वहाँ पर आप गाड़ी पार्क नहीं कर पाएंगे, बहुत कम जगहों पर आपको गाड़ी पार्क करने की व्यवस्था मिलेगी। जो अच्छे होटल मिलेंगे वो अब बाहर के साइड में बनाए जा रहे हैं, तो अगर आप चाहते हैं कि आप अच्छे होटल में रुकें जो 5 स्टार फैसिलिटी या 4 स्टार फैसिलिटीज़ वाले हों, तो ऐसे भी होटल अब बन चुके हैं, लेकिन अभी बड़े होटल बनने में आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा। 4 स्टार तक की प्रॉपर्टी अयोध्या में आ चुकी है। सरयू नदी से कनेक्ट होना चाहते हैं तो हाईवे हाईवे से आप कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन मेन घाट पर जाते ही आपको फिर ट्रैफिक मिलेगा। लता मंगेशकर चौराहे से जब आप हाईवे से कनेक्ट करते हैं, राइट हैंड को जाएंगे तो वहाँ पर पार्किंग की व्यवस्था तो है, लेकिन वहाँ आप ज़्यादा गाड़ियाँ पार्क नहीं कर सकते हैं। राम की पैड़ी पर आपकी गाड़ी नहीं जाएगी, तो ध्यान रखिएगा। अगर आपको कोई बोलता है कि भैया एकदम अंदर रुका देगा, गाड़ी पार्क करवा देगा, तो थोड़ा सा समझिएगा, इसके बाद उधर बढ़िएगा। लेकिन अगर आपका बजट कम है तो बहुत सारे मंदिरों में व्यवस्था है, वहाँ पर आप वैसे भी रुक सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे मंदिर वहाँ पर आपको निःशुल्क रुकने की फैसिलिटी देते हैं, जो आपका मन करे उन्हें डोनेट करिए। तो ऐसे भी मंदिर अयोध्या में हैं। कई सारे ऐसे मंदिर हैं जहाँ पर लगातार भंडारे चलते रहते हैं। अगर आपको लगता है कि भैया पैसा नहीं खर्च करना है, ऐसी जगह पर आप पहुँचे, तो मुझे लगता है आपको बहुत सारी जगह ऐसी मिल जाएगी कि अयोध्या में आप भूखे नहीं रहेंगे, क्योंकि वहाँ पर ट्वेंटी फोर आवर्स की आपको सर्विस मिल सकती है। तो अयोध्या खास है, अयोध्या बहुत खास हो रहा है क्योंकि इस शहर को अब एक नए समीकरण के तरफ बढ़ा दिया गया है और जो ये बदलाव देख रहा हूँ मुझे बहुत खुशी मिल रही है क्योंकि मुझे बहुत दुख होता था जब मैं बीच में अयोध्या गया, राम की पौड़ी पैड़ी पूरी तरीके से मतलब वहाँ पर गंध आती थी, आप खड़े नहीं हो सकते थे। तो उसके अलावा एक शहर को एक नई ऊर्जा मिली है, बेशक वो चाहे आप पॉलिटिक्स बनाएं या जो भी बोलना बोलें, लेकिन मुझे लगता है एक शहर बस रहा है, इसका फ़ायदा बहुत सारे लोगों को मिलेगा। अच्छी बात आपको बता दूँ, अयोध्या में अभी भी बहुत सारे मुस्लिम लोग हैं जो तुलसी माला बनाकर बेचते हैं, उनके जीवन यापन का ये साधन है और बड़े प्रेम से ये लोग रहते हैं। तो अयोध्या के मुस्लिम या हिंदू या साधु संत कभी भी आपस में नहीं लड़े हैं। ये जो लड़ाई हुई है बाहर की हुई है और यहाँ पर सद्भावना अभी भी बनी हुई है और अयोध्या आने वाले वक्त में बहुत कुछ और कहानी कहेगा और मुझे पक्का पता है जिस तरीके से चीज़ शुरू हुई हैं और अभी बदलती चली जाएंगी। आपको बता दूं, सरयू नदी में अब बहुत सारे बोट का सवारी आप कर सकते हैं, क्रूज वगैरह चल गए हैं जिसका आप आनंद ले सकते हैं। ग्रुप में जाइए, आराम से एंजॉय करके आइए और देखिए, उसमें बैठे बैठे पूरे अयोध्या को निहारते रहिए। बड़ी खुशी मिलती है जब इसे देखता हूँ। पर ध्यान रखिए यहाँ पर आप किसी के बहकावे में ना आएँ, क्योंकि जब कोई चीज़ शुरू हो रही होती है, अच्छी तरफ जाती है, तो वहाँ का एक दुष्परिणाम भी होता है, एक दुष्प्रभाव भी होता है, कुछ आपको अराजक तत्व भी मिलेंगे। तो आप पहले से ही बुक करके जाइए और कोशिश करिए कि ऐसी जगह कनेक्ट करिए जिनसे आप थोड़ा बहुत अच्छे से मतलब भरोसा हो, उनका कार्ड वगैरह देखिए, ये ना हो कि आप किसी ऐसे व्यक्ति के चक्कर में पड़ जाए जिससे आपका नुकसान हो जाए। तो अयोध्या अभी पूरी तरीके से, क्योंकि अभी ऑर्गेनाइज वे में नहीं आया है, तो अभी अभी विकसित हो रहा है, तो वहाँ पर फूक फूक कर कदम रखना है। तो अभी आपको मैंने नंबर दिया है, यहाँ से आपको पूरी हेल्प मिल जाएगी हंड्रेड परसेंट वाली। अगर आप अयोध्या देखना चाहते हैं, जिस बजट में देखना चाहते हैं, ये भैया आपको हेल्प करेंगे। क्या क्या घूमना चाहते हैं आप फ़ोन करिएगा, बता देंगे। उसके लिए आपको इनको पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। तो आप इनसे कॉन्टैक्ट करिए और सीधे सीधे अयोध्या जिस तरीके से आप देखना चाहते हैं, जिस स्वरूप में देखना चाहते हैं, जो अयोध्या बनी हुई है, क्या वहाँ पर अभी प्रोग्रेस है, क्या क्या चीज़ें हो रही हैं, तो वो सब कुछ आप इनसे पूछ सकते हैं। या आप घूमने जाना चाहते हैं, रुकने की आपको व्यवस्था चाहिए, तो ये भी आपको सपोर्ट करेंगे, आप वहाँ पर बुकिंग करवा सकते हैं। तो भैया इस वीडियो में बस ये बताना चाहता था कि अभी अयोध्या को बनने में वक्त लगेगा। अभी भी देख सकते हैं सड़कों पर तेज़ी के साथ काम चल रहा है, लेकिन दीपोत्सव की अगर बात करें तो दीपोत्सव के टाइम आते आते बहुत कुछ बदल जाता है, अलग अलग तरीके से लाइटिंग से इसे पूरा सजा दिया जाता है। 24 लाख दिए का एक रिकॉर्ड बन रहा है और आपको बता दूं ऐसे रिकॉर्ड और बनते रहेंगे क्योंकि अयोध्या चमक रही है और इस शहर ने बहुत सारे लोगों को रोज़गार दिया है। और जिस तरीके से काम चल रहा है राम मंदिर का, उसके अलावा भी कई सारे ऐसे मंदिर हैं जहां पर अभी काम होना शुरू होगा और पक्का ये मंदिरों का शहर अलग रूप लेकर आएगा और पूरी दुनिया इसकी कायल हो जाएगी। आपको बताता चलूँ एक तथ्य कि अयोध्या घर घर मंदिर है, मतलब वहाँ पर बोलते हैं, मतलब आपको घर नहीं मिलेगा, आपको हर घर मंदिर मिलेगा, मतलब मंदिर बने हुए हैं उसमें आपको एक घर मिलेगा जहाँ पर लोग रहते हैं, लेकिन वहाँ पर इसके अलावा आपको कुछ नहीं मिलने वाला है। अलग बसती ayodhya, अलग बनती ayodhya, क्या स्वरूप लेगी ये तो आने वाला वक्त बताएगा। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। ayodhya के बारे में कुछ और जानना चाहते हैं, मुझसे पूछना चाहते हैं तो आइए जुड़ जाइए। मेरे इंस्टाग्राम पर भी आकर आप कनेक्ट हो सकते हैं। मेरा इंस्टा हैंडल है अमित डॉट द्विवेदी। जो आप सवाल करेंगे उसका जवाब आपको सीधे मिलेगा। मेरा चैनल कैसा लगता है इस पर भी अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। और मैं चाहता हूँ अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो हमें सपोर्ट भी कीजिए, हमारे इस चैनल को दूर दूर तक पहुंचाइए। मैं चाहता हूं जितने भगवान राम को प्रेम करने वाले लोग हैं वहां तक ये चैनल जाए और उनको ayodhya के बारे में सही जानकारी मिल सके। ayodhya पर और बहुत सारी वीडियोज़ आपको मैं दिखाऊंगा। चलते चलते एक चीज़ और बता देता हूँ कि अभी भी आप कनक भवन जाएंगे या किसी प्राचीन मंदिर में जाएंगे ayodhya के, तो वहाँ पर आपको रामचरितमानस का पाठ करते हुए साधु लोग मिल जाएंगे। और सुबह सुबह साधु जी लोग जाते हैं उठ के 4 बजे, अभी भी सरयू नहाते हैं, जल लेके आते हैं, उसी से अभिषेक करते हैं अपने भगवान का। और यही दिनचर्या आपको रोज़ सुबह मिल जाएगी। सीताराम सीताराम करते लोग पूरे ayodhya में आपको जगा देंगे। अगर आप ayodhya में हैं तो हो सकता है सुबह आपकी जो आँख खुले और सीताराम धुन से खुले, क्योंकि चारों तरफ सीताराम सीताराम का अनवरत पाठ होता रहता है। तो चलिए भैया, अब आपकी बारी है बताने की हमारा ये वीडियो कैसा लगा।